यार मुझे Poco F1 खरीदना था लेकिन SMH Poco F1 का जो प्राइस है वो है 21,000 रुपीज लेकिन उतना बजट नहीं है मेरा मेरा बजट highly मैं extend कर सकता हूँ 20,000 रुपीज तक बहुत ही मुश्किल से तो बहुत ही जादा disappointed था लेकिन SMH आज मैंने Flipkart को खोला और देखा के एक upcoming sale आ जो भी सारे latest और greatest offers है स्मार्टफोन के अंदर technology के अंदर basically इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको notify करूंगा और best peaks भी मैं आप सबको video के end में बताऊंगा तो video का end पार्ट भी थोरा से देख लेना और Poco F1 की तरह ही बहुत सारे दूसरे स्मार्टफोन के अंदर भी अच्छ mobile section में चले जाए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Flipkart का जो big shopping day sale है वो 6 तारीक से start होगा जो कि December का और 8th December तक last करेगा तो यहाँ पर बहुत सारे मोबाइल से है और यह सब तो आपको भी देखने को मिल रहा होगा और यह सब अगर आप देखेंगे तो आप भी confused हो अपने आप सब के साथ share करूँगा और इसमें Poco F1 भी है तो वीडियो को एन तक देख लेना और वीडियो को last तक देख लीजे ताकि आपको सभी सभी जो deals है वो आपको देखने को मिल जाए और मेरा जो budget है वो है 5000 रूपीस से start होगा और 25,000 रूपीस तक जाएगा तो सब इसमत सोचिए यहाँ पर आप खरीद लीजिए Zenfone Lite L1 तो यहाँ पर अपने स्क्रीन पर यानि कि मेरे mobile स्क्रीन वाला जो वीव है वो देख सकते है तो यहाँ पर आप देख सकते है mother of all deals यहाँ पर है Zenfone Lite L1 तो इसके अंदर क्या खास है क्यों मैं आप सब को 5000 रूपीस के यह मिल जाएगा बिल्कुल एक्स्क्लूसिवली 5000 रूपीस के अंदर तो इसके अंदर बैसिकली जो प्रोसेसर है वह स्नैपड्रेगन का 430 और इसके अंदर 3000 एमेज की बैटरी मिलती है कैमरा आगे पीछे ठीक ठाक है और डिस्प्ले भी 5.45 इंच के HD प्लस डिस्प्ले है तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा इसके अंदर 5000 रूपीस के अंदर वेलो पर मनी स्मार्टफोन है उसके बाद हम चलते हैं हमरे नेक्स प्राइस सेंज के अंदर जो कि 8000 रूपीस तो अगर आपके पास थोरा सा ज़्यादा पैसा है और आप 8000 रूपीस स्पैन करना च देख सकते हैं कि इनफिनिक्स का जो नोट 5 है वो 3 और 32 जीबी का जो स्टोरेज वालो जो वेरायंट है उसका प्राइसिंग पहले था कुछ 10,000 रूपीस और 10,000 रूपीस से अभी इसके अंदर 2000 रूपीस का फ्लैट डिसकाउंट 6 टू 8 डिसेंबर तक होगा तो इस सेल के अगर आपके पास 8,000 रूपीस है तो दोस्तों उसके बाद चलते हैं हमारा नेक्स बजट में जो की होगा 10,000 रूपीस का और 10,000 रूपीस के अंदर में आप सब को एक मात्रा स्मार्टफोन रिकुमन करोंगा जो की होगा Nokia 5.1 प्लस ये स्मार्टफोन का पहले जो इसका प 5.1 प्लस है, MediaTek का Helio P60 प्रोसेसर के साथ आता है, काफी अच्छा इसका पर्फोमेंस होगा और डिजाइन वाइस, लूक वाइस, इन हैंड फील वाइस काफी प्रीमियम है, 10,000 रूपीस बजट है तो Nokia 5.1 प्लस खरीद लीजे, PUBG अगर अभी खेल पाएंगे आग बंद कर के पर्चेस कर लीजे, इस सेल के अंदर तो 1,000 रूपीस का डिसकाउंट है, तो 10,000 रूपीस है, तो डेफिनेटली वैलो फोर मनी है, ये Nokia 5.1 प्लस, और दोस उसके बाद अगर आपके पास है 13,000 रूपीस, तो आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, तो यहाँ जो मोटो X4 का जो 6GB और 64GB वाला जो वैरायंट है, यानि कि 6GB RAM और 64GB ROM वाला जो वैरायंट है, इसके अंदर आपको भारी डिसकाउंट मिल रहा है, और 13,000 रूपीस के अंदर आपको वो वाला वैरायंट मिल रहा है, तो मुझे लगता है कि यह वैलो फोर मनी है, स्नैप ड आरा पैसा को इखटा कर लिया है, और आपके पास 15,000 रूपीस आ चुका है, तो मैं बोलूँगा कि किसी भी फाल्तू स्मार्टफोन के पास मत जाए, और यहाँ पर मैं आप सब को एक मतर स्मार्टफोन रिकूमन करूंगा, जो कि होगा, रियल्मी का U1, जी हा, आपने सही सुना, अभी आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर फ्लिपकार्ट के अंदर तो रियल्मी का U1 कहीं भी मुझे मिल नहीं रहा है, तो यहाँ पर यहाँ पर यह एमाजोन एक्स्लूसिव डील है, और आप जाए एमाजोन के अंदर, और यहाँ आप सब को नहीं बोलूँगा कि अच्छे डील्स के लिए आप उस स्मार्टफोन को छोर के फ्लिपकार्ट से कोई स्मार्टफोन पर्चेस करें 15,000 रूपीज के अंदर, और दोस्तों के बाद जो हमारा next budget category है, वो है basically 16,000 से लेके 19,000 रूपीज तक, तो इस budget के अंदर आप सोच रहे होंगे कि कुछ स्मार रहा है, वो ही उसका highlighting feature है, और उस स्मार्टफोन को definitely skip कीजिए, और आप 16,000 रूपीज के अंदर आप really कोई budget आपका है, तो आप यहाँ पे OPPO का F9 पर्चेस कर सकते हैं, यह स्मार्टफोन आपके लिए value for money होगा इस price change के अंदर, और मैं आपको बोलूँगा कि 16,000 रूप आप ना ही खरीदे तो अच्छा है, और आप अपने budget को increase कीजिए, 20,000 रूपीज तक लीजिए, और यहाँ पे आता है हमारा king of the deal, जो कि है POCO F1, और इसका price था पहले 21,000 रूपीज से यह start होता था, और यहाँ पे आपको exclusively 6, 6 से लेके 8 तारिक तक यह आपको मिल जाएगा तो अगर आपको POCO F1 चाहिए, तो definitely future flip cut में जाएगे और इसको आप purchase कर लीजिए, तो बस यही थी और अगर आपके पास और भी जादा budget है, तो 25,000 रूपीज तक अगर आप अपने budget को expand कर सकते हैं, तो जैनफोन, आसूस का जो जैनफोन 5Z है, यानि कि 5Z basically, उसका भी pricing जो 6GB और 64GB का जो pricing है, वो घटा के उन लोगों ने 30,000 से लेके उन लोगों ने घटा के 25,000 तक ले आया है, तो अगर 25,000 रूपीज तक का budget है, तो मैं बोलूँगा के POCO F1 को मत खड़ी दिये, और जैनफोन 5Z को purchase किजिए, वो बेटर है POCO F1 से, डिजाइन, कैमरा और बाकी च स्मार्टफोन के अंदर, वो मैं आप सा कज़ा शेयर करना चाहता था, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो definitely इस वीडियो को लाइक कीजिए, और इस वीडियो को शेयर कर दीजे अपने सारे दोस्तों के साथ, तके उन लोगों को भी अपना जो फेबरेट स्मार फोन है, वो जल्दी से जल्दी मिल जाए, so thank you for watching this video guys and see you in my next video, definitely.